हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपके ही चैनल Fantasy Doctor में एक बार फिर से। जो मैच हम इस वीडियो में कवर करने जा रहे हैं वो होने वाला है यहाँ पे सरे वर्सेस एसेक्स के बीच जो मैच होने वाला है T20 Blast का। इस मैच की वीडियो वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि यहाँ पे सरे की टीम में बहुत बड़े बड़े चेंजेस हैं। आपको स्मॉल लीग की टीम प्लस ग्रैंड लीग की टीम प्लस बाई की पिक्स इस वीडियो में मिलने वाली है, तो स्किप मत करना। तो उससे पहले अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर नए आए हो तो आपको हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करना बहुत जरूरी है, जिसका नाम है Fantasy Doctor. आपको स्क्रीन पे नाम लिखा हुआ दिखाई दे रहा होगा, सेम नेम से हमारा टेलीग्राम चैनल अवेलेबल है। पर आपको हमारे टेलीग्राम के जो रियल और ओरिजिनल चैनल है उससे कैसे जुड़ना है, आपको करना क्या है कि वीडियो के नीचे जहां कमेंट करते हो वहां आपको हमारे टेलीग्राम चैनल का लिंक मिल जाएगा। सबसे ऊपर ब्लू कलर का लिंक होगा, जैसे उस पर क्लिक करोगे टेलीग्राम चैनल ओपन हो जाएगा। Then उसको आपको ज्वाइन कर लेना है। ग्रैंड लीग में रैंक वन की फोटो लगी होगी, तो ध्यान रखना है कि टेलीग्राम चैनल से जुड़ने के लिए वीडियो के नीचे कमेंट में जो टेलीग्राम चैनल का लिंक दिया है आपको उसी का यूज़ करना है, तभी आप हमारे टेलीग्राम के सही और ओरिजिनल चैनल के साथ जुड़ पाओगे। तो करते हैं अब वीडियो को स्टार्ट। तो यहाँ पे आपको स्मॉल लीग में टीम मिलने वाली है, ग्रैंड लीग की टीम मिलने वाली है और बाई की पिक्स। अब जिनको बाई की पिक्स नहीं पता हो तो वो वीडियो जाके देख सकते हो। ऊपर आई बटन में यहाँ पे आपको आई बटन दिखाई दे रहा होगा, पर वहाँ पे क्लिक करोगे तो एक वीडियो खुलेगी, वो जाके देख लेना, आपको पता चलेगा बाई पिक्स होती क्या है। अब आते हैं वन बाय वन। तो यहाँ पे बहुत बड़े बड़े चेंजेस यहाँ पे सर, सर्रे की टीम में नहीं है, आ, मतलब है तो मतलब आपको बताऊँ कौन कौन से बड़े प्लेयर नहीं खेलने वाले हैं। तो उससे पहले जो बाई की पिक्स रहेगी मेरे अकॉर्डिंग वो ये रह सकती है। आपको मैं वीडियो के एंड में एक्सप्लेन करूंगा, इन्वेस्टमेंट करने से ये पार्ट पहले जरूर देख लेना। तो ध्यान रखना, दो टीम के मैंने बाई की पिक्स दी है, सरे वर्सेस एसेक्स और यहाँ पे के के वर्सेस पी जेड की टीम के। अब ध्यान रखना बहुत बड़े बड़े चेंजेस, जैसे कि जेसन रॉय नहीं खेलने वाला, और मान के चलो रेन होती है और डिले हुआ मैच और डेडलाइन Dream11 ने या फिर किसी भी वेबसाइट ने आगे नहीं बढ़ाई, और यहाँ पे आधी ज़्यादा जनता मे भी जेसन रॉय के साथ जाएगी। देखो तो 91 सिलेक्शन रेट है, पर ये खेलने नहीं वाला। सेम यहाँ पे सैम करन के साथ है, ये नहीं खेलने वाला। सेम यहाँ पे एक दो प्लेयर और है, टॉम करन, ये नहीं खेलने वाला। तो दो तीन बड़े बड़े प्लेयर ऐसे जो नहीं खेलने वाले और टीम मिस कर जाएगी। और एक बड़ा प्लेयर है जो खेलता हुआ नजर आ सकता है, वो है आशिम आमला। तो यार बड़े बड़ा गेम मतलब मतलब एक ऐसा ग्रैंड लीग का मैच बन सकता है अगर बारिश हुई और मतलब कह सकते हो कि अगर मतलब कोई भी इंटरप्शन हुआ जिसके कारण डेडलाइन आगे बढ़ती है और लाइनअप नहीं आती, तो हम बहुत अच्छा मतलब कह सकते हो ग्रैंड लीग में तो बहुत अच्छी रैंक आ ही सकती है। बाकी पॉसिबल तो है कि लाइनअप आ ही जाएगी वो तो, क्योंकि ऑलमोस्ट यहाँ पे T20 Blast के हर मैच में लाइनअप आ ही जाती है। तो देखो सरे की टीम में जो बड़े जिन्होंने अपना स्क्वाड अनाउंस किया वो ये स्क्वाड अनाउंस किया, जो बड़े बड़े प्लेयर अवेलेबल नहीं है, इसमें जेसन रॉय नहीं है, करण ब्रदर्स नहीं है, यहाँ पे सैम करन और यहाँ पे टॉम करन, और एक नाम जो ऐड किया गया है यहाँ पे हाशिम आमला खेलता हुआ नजर आएगा। यहाँ पे जो दूसरा प्लेयर है रॉरी बर्न्स, जो अभी रिसेंट में इंग्लैंड के लिए टेस्ट मैच में ओपन कर रहे थे, न्यूजीलैंड के अगेंस्ट जो टेस्ट मैच की सीरीज हुई थी अभी एक हफ्ते पहले, उसमें इसने सेंचुरी भी मारी थी। But Rory Burns T twenty जैसे फॉर्मेट में उतना इफेक्टिव नहीं है क्योंकि ये हिटिंग वगैरह ज़्यादा अच्छी नहीं करता है। बाकी एक जो गेम चेंजर प्लेयर जैसे रिक्की क्लार्क है, ये बड़ा नाम है, इसको शायद आपने नाम सुना भी ना हो, पर मैं आपको जरूर बताऊंगा वीडियो के दौरान ये कितना बड़ा प्लेयर है इंग्लैंड के डोमेस्टिक में।
जेड डेनबर्ग दो हज़ार तेरह के आसपास इंटरनेशनल टीम में था इंग्लैंड की, वो आज खेलता हुआ नजर आ सकता है। और यहाँ पे लॉरी मैन से Will Jacks, इनका अंडर 19 का बेस्ट बैट्समैन, अभी रिसेंट में बिग बैश खेल के भी आ रहा है। और अभी परसों इसने पहला जो मैच था सर, सरे का इसका, उसमें 16 बॉल पे हाफ सेंचुरी भी लगाई थी, 16-15 कुछ ऐसी बॉलों पे। और ये बड़े बड़े कुछ चेंजेस होने वाले हैं यहाँ पे सरे की टीम में। और अगर यहाँ पे बात करें तो यहाँ पे अगर बात करोगे तो I think आपको पता भी नहीं होगा ये प्लेयर कौन है, तो कमेंट में जरूर बताना, आपको शायद पता हो ये प्लेयर कौन है। तो वन बाई वन बताता हूँ। यहाँ पे हार्मर है जो कैप्टन है, बटलर मैन है, यहाँ पे कुक है। I think आपको पता होगा कल इनका मैच हुआ था तो सेम प्लेइंग 11 खेलने के फुल चांस है, जिसमें अगर बात की जाए तो यहाँ पे डैनियल लॉरेंस है, डैनियल लॉरेंस को ऐड किया गया है और ये कल भी खेला था बट कल उतनी अच्छी परफॉर्मेंस नहीं दी और साथ ही इसने बॉलिंग नहीं करी। तो ये ऐसा प्लेयर है, एक ऐसा ऑप्शन है अगर बॉलिंग कर जाए और यहाँ पे डेफिनेटली अगर ये बैटिंग प्लस बॉलिंग पूरे मतलब चांस मिलेंगे तो यहाँ पे बहुत अच्छा पिक बन सकता है। और लास्ट टाइम दो टाइम जब एसेक्स की टीम जीती है फाइनल तो यहाँ पे लॉरेंस का बहुत बड़ा हाथ है इनको फाइनल जिताने में। और अभी रिसेंट में टेस्ट मैच खेल के आ रहा है इंग्लैंड के अगेंस्ट, न्यूजीलैंड के अगेंस्ट इंग्लैंड की टीम के लिए, जिसमें इसने शायद हाफ सेंचुरी भी मारी थी। तो लॉरेंस ये कुछ प्लेइंग 11 मतलब ये स्क्वाड है इनका एसेक्स की टीम का। तो देखो सरे की टीम के जो प्लेइंग 11 रह सकते हैं मेरे अकॉर्डिंग ये रहेगी। सबसे पहली बात है वेन्यू क्या है, केनिंगटन ओवल लंदन में मैच है, जहाँ पे आपको 170 के प्लस स्कोर देखने को मिल सकता है। और यहाँ पे काफ़ी अच्छी बैटिंग पिच है। लास्ट टाइम सरे खेली थी तो 200 के ऊपर ही स्कोर किया था इस ग्राउंड पे, तो डेफिनेटली एक अच्छी बैटिंग पिच और अच्छा स्कोर देखने को मिल सकता है। बाकी बात करें तो हाशिम आमला ओपन करते हुए नजर आएगा। I think शायद आपको पता नहीं है तो हाशिम आमला के बारे में तो आपको I think पता ही होगा, सबको ये बोलना चाहता हूँ कि सबको पता ही होगा। और इकलौता ऐसा अफ्रीका का प्लेयर है जिसने टेस्ट मैच में ट्रिपल सेंचुरी लगाई है, वो भी इंग्लैंड के अगेंस्ट। और अभी रिसेंट में ही फॉर्म में भी, अब मैं रिसेंट में फॉर्म में कैसे बोलूँगा, क्योंकि अभी जैसे काउंटी क्रिकेट होती है, यहाँ पे टेस्ट मैचेस होते हैं डोमेस्टिक में इंग्लैंड में, वहाँ इसने हमला ने हर मैच में रन मारे और हर मैच में अच्छे स्कोर भी किया है। तो फॉर्म में भी और ओपन भी करेगा, टीम में लेना बनता है, इवन कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी के अच्छे पिक बन सकता है, क्योंकि ऐसा प्लेयर है जो समझदारी से खेलता है, विकेट की वैल्यू करता है और विकेट नियरली नहीं देता है। बाकी Will Jacks जो कि अभी रिसेंट में जो पहला जो T20Blast का सर का मैच उसमें सबसे फास्टेस्ट सेंचुरी हाफ सेंचुरी लगाई, 16 कुछ बॉलों में लगाई थी, और plus part time off spin करता है, जो अभी रिसेंट में ही दिसंबर के आसपास जो वेस्ट क्या कहते हैं ऑस्ट्रेलिया में बिग बैश लीग होती है वहाँ भी खेलने गया था। लॉरी इवांस ऐसा प्लेयर है, शायद मैं बोलूँगा one of the classiest batsman और कंसिस्टेंट बहुत है, 10 में से 7 या 8 मैच परफॉर्म करता है। तो ये टॉप 3 मेरे लिए इंपॉर्टेंट रहेंगे इनकी टीम से। और लॉरी इवांस बहुत कंसिस्टेंट बैट्समैन है और पहले शायद लास्ट ईयर तक ससेक्स वगैरह की टीम के लिए खेलते थे, बट इवांस के पास वो क्वालिटी है और आज सिंगल डबल और जब मर्जी चाहे तो बिग बड़े शॉट्स मार सकता है। और ये वर्ल्ड वाइड जैसे लंका प्रीमियर लीग और छोटी मोटी लीग्स खेलते कुछ खेल चुका ऑलमोस्ट। बाकी बात करें तो यहाँ पे है रॉरी बर्न्स जो कि टेस्ट मैच में इंग्लैंड के लिए ओपन करता है, बट ये T20 का फॉर्मेट है उतना डेंजरस नहीं रहेगा। और आप चाहो तो ग्रैंड लीग में जरूर ट्राई करना। रॉरी बर्न्स को अच्छा बैट्समैन है, सिंगल डबल अच्छा खेलता है और मिडिल ऑर्डर पे अगर दो एक दो विकेट जल्दी गिरते हैं तो मिडिल ऑर्डर पे संभालना जानता है। और रिसेंट में ही न्यूजीलैंड के अगेंस्ट इसने सेंचुरी लगाई थी, जिसमें डबल सेंचुरी लगाई थी डेवन कॉनवे ने, उसमें इसने सेंचुरी लगाई थी अपने इंग्लैंड के लिए।
बाकी जेमी ओवरटन को मैं थोड़ा सरप्राइज हूँ, इस ईयर बैट्समैन के रूप में ज़्यादा ट्रीट किया जा रहा है और एज एन पिंच हिटर के रूप में, क्योंकि आते ही हिट चलना पहली बॉल से चालू कर देता है। बॉलिंग में टीम इसको बॉलिंग कभी करवाती कभी नहीं कराती, तो रेगुलर बॉलर के बेस में नहीं, क्योंकि लास्ट ईयर तक तो रेगुलर बॉलिंग किया करता था, तो इसलिए इतना इंपॉर्टेंट नहीं बनता, क्योंकि टीम सिर्फ इसको एज अ बैट्समैन के रूप में ज़्यादा प्रेफर करे। तो मैं आपको चाहूँगा कि इसको ग्रैंड लीग में ट्राई कर सकते हो, स्मॉल लीग में इतना प्रेफरेबल नहीं रहेगा। इसका एक भाई भी है क्रैग ओवरटन। बाकी बात करें यहाँ पे आता है जे स्मिथ, ठीक है, थोड़ा बैटिंग ऑर्डर नीचे है, तो हम अपोनेंट टीम का विकेट कीपर लेंगे क्योंकि उसका ओपन बैटिंग करने आ सकता है और करने आएगा लास्ट ईयर, लास्ट मतलब मैच में जो ओपन करने आया था। बाकी रिकी क्लार्क एक भी मैच नहीं खेला और ये इतना बड़ा नाम है इनके डोमेस्टिक में इंग्लैंड के, अगर आप शायद जानो तो ऐसा कोई मैच नहीं था, शायद आप तो अगर जो बंदे नहीं खेलते हो उनको नहीं पता होगा, बट ऐसा कोई मैच नहीं होता था कि सरे की टीम का मैच और मैं रिकी क्लार्क को छोड़ दूं, क्योंकि one of the best allrounder है, चाहे कोई सा ही फॉर्मेट ले लो आप, टेस्ट हो इनका, वनडे हो या टी ट्वेंटी हो, रिकी क्लार्क बहुत कंसिस्टेंट ऑलराउंडर है और यहाँ पे विकेट टेकर है, फास्ट बॉलर है, डेथ ओवर से बॉलिंग कर लेता है और बैटिंग भी इतनी अच्छी कर लेता है। तो रिकी क्लार्क अगर खेलेगा तो मैं कहीं ना कहीं इसको जरूर टीम में लूँगा। बाकी यहाँ पे जॉर्डन क्लार्क भी है जो कि खेल रहा था लास्ट मैचेस से भी, अच्छा बैट्समैन है और ऑलराउंडर है टीम के लिए, तो पिक कर सकते हो। बाकी यहाँ पे था जे डन बैक, 2003 में इसका नाम बहुत चला था और इंग्लैंड की टीम में मैं टीम में था ये, बट इसके बस एक ही क्वालिटी इसकी बॉलिंग में, वो ये है कि back to the hand slow run बहुत अच्छी डालता है, बाकी इसकी बॉलिंग में इतनी क्वालिटी नहीं है, इसी के कारण ये ज़्यादा नहीं चला इंटरनेशनल लेवल पे। आ, बाकी ऐसा प्लेयर है कि जो डेथ ओवर्स होते हैं 15 से 20 ओवर के बीच में, जहाँ अपोनेंट टीम रन बनाने के लिए आती है, तो वहाँ कहीं ना कहीं इसको विकेट मिल सकती है, क्योंकि ये स्लो रन बॉल्स का ज़्यादा यूज़ करता है। तो डन बैक ऐसा पिक है, कोई स्मॉल लीग ग्रैंड लीग दोनों में ले सकते हो, फास्ट बॉलर है। अब गैरेथ बैटी जो कैप्टन है, और मैं बोल सकता हूँ कि हर सीज़न में ऐसा सीज़न जरूर, ऐसे दो एक दो मैच जरूर जाते हैं गैरेथ बैटी, गैरेथ बैटी 3 या 4 विकेट लेता है हर मैच में, हर हर मतलब हर सीज़न एक मैच ऐसा आता है या दो मैच आते हैं जहाँ ये T20Blast में 4 विकेट जरूर लेता है। तो अभी तक मेरे ख्याल से इस सीज़न में तो आया नहीं इसका दिन, बट मे भी आएगा और यहाँ पे मेरे को लगता है किसी ना किसी मैच में 3-4 विकेट लेगा। तो गैरेथ बैटी को मैं टीम में ले सकता हूँ, ऑफ स्पिन बॉलर है। और जब लारा ने 400 रन मारे थे तो गैरेथ बैटी का बहुत बड़ा हाथ था, और हर मतलब जितने बड़े इसने माइलस्टोन अचीव किए थे वो गैरेथ बैटी की बॉल पे किए थे ब्रायन लारा ने। बाकी बात करें तो यहाँ पे डेनियल डैनियल मोरियार्टी काफ़ी अच्छे left arm orthodox spin bowler, consistent wicket निकाल रहा है, तो इसको लेना बनता ही बनता है और मैं लेके जाऊंगा ही। तो इंपॉर्टेंट बनता है इनकी टीम से टी ट्वेंटी के पॉइंट ऑफ व्यू से ये टॉप 3। देन यहाँ पे रिकी क्लार्क, डर्नबैक, यहाँ पे है गैरेथ बैटी, मोरियार्टी और रॉरी बर्न्स अच्छा बन सकता है सिंगल डबल खेल के। बाकी ओवरटन को सिर्फ टीम एज अ बैट्समैन के रूप में यूज़ कर रही है। जे स्मिथ का बैटिंग ऑर्डर नीचे रहता है और रिकी क्लार्क को और जॉर्डन क्लार्क में से मैं जॉर्डन क्लार्क, रिकी क्लार्क को ज़्यादा प्रेफर करूँगा।
डन खेल रहा है पर डन ने अभी तक कोई मतलब कोई अच्छी परफॉर्मेंस अभी तक दी नहीं है। तो डेथ ओवर से बॉलिंग करेंगे पंद्रह से बीस ओवर के बीच में से रिकी क्लार्क हो सकता है, जॉर्डन क्लार्क होगा, डन बैक होगा, तो ये कुछ आपको डेथ ओवर से बॉलिंग करते हुए नजर आएंगे। बाकी एसेक्स की टीम के बारे में बात करें तो Butler man last match open करने आया, ठीक है, बट मैं इतना इंपॉर्टेंस दूंगा नहीं और शायद मैं इसको इतना टीम में पिक ना करूँ। बाकी यहाँ पे बात करें आता है एडम वीटर, एडम वीटर के बारे में बात करें तो लास्ट मैच में खेला और इस कुछ मैचेस खेल नहीं रहा था, बट ओपन करेगा और विकेट कीपिंग करेगा और हर सीजन खेलता है ये एडम वीटर और ओपन करता है और कंसिस्टेंट परफॉर्मर है, तो मैं कहीं ना कहीं एडम वीटर के साथ जाऊंगा। बाकी डैनियल लॉरेंस जैसे कि मैं बता चुका अभी रिसेंट में टेस्ट मैच खेल के आ रहा है और हाफ सेंचुरी लगा के आ रहा है न्यूजीलैंड के अगेंस्ट, तो इसलिए मैं इसके साथ जाऊंगा। प्लस लास्ट मैच में कल इसने बॉलिंग नहीं करी, स्पिन बॉलिंग करता है, सरप्राइज हो जाओगे शायद आज जनता को पता नहीं होगा ये बॉलिंग भी करता है और विकेट भी शायद टेस्ट मैच में इसने बॉलिंग की थी अभी, और अपनी टीम में जरूर लेना। आप चाहो तो इसे वाइस कैप्टनसी भी दे सकते हो और स्पेशल ग्रैंड लीग में जरूर ट्राई करना वाइस कैप्टन कैप्टन। बाकी एम पेपर के बारे में बात करें ठीक है, बट ग्रैंड लीग टीम में रहेगा, बट स्मॉल लीग में इतना प्रेफर नहीं करूँगा। नीशम के साथ जाऊँगा जो कि न्यूजीलैंड का one of the best allrounder है। बाकी विकेट इसको कुछ मैच से मिल नहीं रही है और बॉलिंग में भी तीन चार ओवर, चार ओवर तो नहीं कर रहा, किसी में दो कर रहा है, किसी में तीन कर रहा है। और बैटिंग से पहले मैच में अच्छा चला था, हाफ सेंचुरी लगाई थी, बट उसके बाद उतना कंसिस्टेंट नज़र नहीं आया है। बाकी है रेयान टेन डेस्कटे, इतना बड़ा नाम है, नेदरलैंड्स के लिए खेलता था, बट कहीं ना कहीं इस सीज़न बिल्कुल आउट ऑफ फॉर्म है और लास्ट सीजन तो टीम का मेन बैट्समैन के रूप में खेलता था, बट इस सीज़न आउट ऑफ फॉर्म नज़र आ रहा है। बाकी पॉल वॉल्टर ऐसा प्लेयर है, ग्रैंड लीग में ट्राई करना है। बाकी कुछ एक दो ओवर करता है, प्लस बैटिंग कर लेता है, पंद्रह बीस रन मार जाता है। बाकी साइमन हार्मर जो कैप्टन है तो इसको टीम में लेना बनता है और इसके दम पे Essex I think last year जीती थी और उससे पहले भी एसेक्स की टीम ही जीती थी और लास्ट ईयर शायद नॉटिंघम शहर की टीम जीती थी, किसकी जीती थी यहाँ पे, पर उससे पहले एसेक्स की टीम जीती थी और हार्मर का बहुत अच्छा रोल था और हर मैच में बैट द ऑलराउंडर कंट्रीब्यूट करता हूँ। शायद नहीं पता आपको बता देता हूँ, ये अफ्रीका का बॉलर है, अफ्रीका के लिए टेस्ट मैच खेल चुका है। बाकी बात करें तो यहाँ पे आता है Aaron is left arm orthodox spin bowler, grand league pick. Pom को मैं इतना मतलब इतना प्रेफर नहीं करूंगा, सैमुअल को विकेट टेकर तो इसके साथ जाएंगे, फास्ट बॉलर है। तो कहीं ना कहीं मैंने सब कुछ देखते हुए ये टीम क्रिएट किया। मैंने एडम वीटर के साथ क्योंकि जो ओपन करेगा और बीच में कुछ मैच नहीं खेला था, बाकी स्टार्टिंग है देखोगे तो यहाँ पे दो तीन मैच नहीं खेला था, तो यहाँ पे मैं फिलहाल इसके साथ जाऊँगा, वीटर के साथ ओपन करेगा और टीम का अच्छा कंसिस्टेंट प्लेयर भी है। पेपर ठीक है, बट हमारे पास और भी अच्छे ऑप्शन है तो मैं पेपर को इतना प्रेफर नहीं कर रहा। बाकी बटलर मैन ओपन कर रहा है, बट uh, मुझे इतना बोल नहीं सकता कि ठीक है बैट्समैन है, अच्छा है ठीक है, बट उतना इंपॉर्टेंट नहीं है और इतना बड़ा नाम नहीं है, तो यहाँ पे मैं बैट विकेट कीपिंग में सिर्फ बैटर वीटर को ही प्रेफर करने वाला हूँ। बाकी रॉय नहीं खेलने वाला है, 91% सिलेक्शन रेट है। आमला के साथ जाऊँगा, यहाँ पे मैं जाऊँगा इवांस के साथ, डैनियल लॉरेंस के साथ, Will Jacks के साथ, और ग्रैंड लीग में आप ट्राई कर सकते हो इस रॉरी इवांस, या चाहो स्मॉल लीग में ले सकते हो, तब स्मॉल लीग में काम आएगा अगर एक दो विकेट जल्दी करते हो और सिंगल डबल अच्छा खेल सकता है रॉरी इवांस। बाकी और कोई इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। तो फिलहाल मैंने चार प्लेयर ये पिक करे हैं बैटिंग सेक्शन में।
और टॉम वेस्ली भी अच्छा बैट्समैन है, बट इस इस सीजन ये भी आउट ऑफ फॉर्म चल रहा है। तो कुछ प्लेयर्स है जो लास्ट सीजन तक अच्छा चलते हैं, जैसे रियान टेन डेस्कट है और टॉम वेस्ली है, ये इस सीजन बिल्कुल आउट ऑफ फॉर्म नजर आ रहे हैं। बाकी बात करें तो यहाँ पे सैम, सैम करन नहीं खेलेगा, 91% सिलेक्शन रेट है। नीशम के साथ जा रहा हूँ, हार्मर के साथ जा रहा हूँ और रिकी क्लार्क। तो रिकी क्लार्क नहीं खेलेगा तो यहाँ पे फिर आप चाहो तो बर्न्स के साथ जा सकते हो, या फिर आप यहाँ पे जा सकते हो ओवरटन, या फिर आप जॉर्डन क्लार्क, तो आपके पास ऑप्शन खुल जाते हैं फिर पी वॉल्टर। बाकी अगर यहाँ पे रिकी क्लार्क खेलेगा तो मैं कहीं ना कहीं रिकी क्लार्क को प्रेफर करने वाला हूँ टीम में, ठीक है। तो इस चीज़ को ध्यान रख के चलना। बाकी बात करें तो यहाँ पे मैंने लिया है टॉम करन नहीं खेलने वाला यहाँ पे, बाकी और कोई नहीं खेलने वाला। बैटी को लिया है जो कैप्टन भी है टीम का, और यहाँ पे मैंने जेड चाहूँ तो डन बैक को ले सकता हूँ कहीं ना कहीं। यहाँ पे मोरियार्टी को लिया और यहाँ पे मैंने लिया है कुक को। आप जरूर ट्राई कर सकते हो डन बैक को, सिर्फ एक परसेंट सिलेक्शन रेट भी पूरा नहीं है और विकेट टेकर है, अगर डेथ ओवर से बॉलिंग डालेगा दो तीन विकेट निकाल के दे सकता है। बाकी डन इंपॉर्टेंट नहीं है। ग्रैंड लीग में एरोन नीजर ट्राई करना, पॉम ओके ओके पिक रहेगा आपके लिए। बाकी मैं किसी को इतना प्रेफर नहीं करूँगा। तो फिलहाल जो मैंने टीम क्रिएट की है ये करिए, कैप्टनसी मैं देने वाला हूँ। यहाँ पे थोड़ा कंफ्यूजन रहेगा कि आमला को दूँ क्योंकि आमला फॉर्म में तो है, बट सिर्फ बैटिंग बैटिंग करेगा। और वाइस कैप्टनसी यहाँ पे Will Jacks जो open plus part time bowling करेगा। दूसरा ऑप्शन आपके पास वाइस कैप्टनसी खुलता है, यहाँ पे आता है डैनियल लॉरेंस। और यहाँ पे अगर एक और ऑप्शन खुल जाए तो बन जाता है आपके पास हार्मर और नीशम। तो कहीं ना कहीं कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी को लेकर थोड़ी कंफ्यूजन बनी रहेगी क्योंकि यहाँ पे Will Jacks part time bowler plus batting करेगा। सेम लॉरेंस का सीन है, Will Jacks वाला batting plus part time bowling. और तीसरा ऑप्शन यहाँ पे नीशम है जो डाल तो रहा है दो तीन ओवर बट उतनी अच्छी फॉर्म में नहीं है, बट यहाँ पे कहीं ना कहीं आप जा सकते हो नीशम के साथ। हार्मर का थोड़ा बैटिंग ऑर्डर ज़्यादा नीचे आता है तो इसलिए, बट कंसिस्टेंट है हार्मर, तो इसलिए थोड़ा यहाँ पे कहीं ना कहीं ऐसा रहेगी टीम के प्लेयर को प्रेफर कर रहा है यहाँ पे कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी। और यहाँ पे लॉरेंस, नीशम और हार्मर, ये अच्छे ऑप्शन आपके पास कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी के रह सकते हैं। ग्रैंड लीग की टीम वन मैंने बनाई है, वो टीम बनाई है, ये बनाई है, यहाँ पे देख सकते हो आप ग्रैंड लीग की टीम वन। या मैंने वही विकेट कीपर में रखा है, यहाँ पे मैंने बैटिंग सेक्शन बिल्कुल सेम रखा है। यहाँ पे मैंने रिकी क्लार्क को ड्रॉप करके एरोन नीजर के साथ दिया, कैप्टनसी मैंने हार्मर को दिया, वाइस कैप्टनसी यहाँ पे डैनियल लॉरेंस को दिया। ग्रैंड लीग की टीम तो जो मैंने क्रिएट करी, यहाँ पे मैंने विकेट कीपर में फर्दर कोई चेंज नहीं किया। आप चाहो तो वीटर की जगह एम पेपर को ले सकते हैं एक टीम में। यहाँ मैंने रॉरी बर्न्स को ट्राई कर लिया थोड़ा डिफरेंट जाके। कैप्टनसी मैंने यहाँ पे नीशम को दिया, वाइस कैप्टनसी मैंने इवांस को दिया यहाँ पे, और बॉलिंग में मैंने सरे के बॉलर्स को ट्राई करा है। बाकी ऐसे ही आपको कॉम्बिनेशन बनाने और कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी आपको रोटेट करनी है। यहाँ पे एक दो तीन चार पाँच, इन पांचों के साथ आपको कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी रोटेट करनी है और एक आधा प्लेयर ऊपर नीचे, जैसे रिकी क्लार्क को लेना है, किसी टीम में जॉर्डन को लेना है, और एक आधी टीम में विकेट कीपर भी चेंज कर सकते हो, एम पेपर को ले सकते हो, बटलर मैन को ले सकते हो। तो ये चेंज आपको जस्टिस थोड़ा बहुत करना है और आपकी ग्रैंड लीग की टीम क्रिएट हो जाएंगी और भी। तो ठीक है, फिलहाल अब आते हैं बाई के पिक के ऊपर। तो बाई के पिक ध्यान से सुनना, सरे वर्सेस एसेक्स में मैं आपको किसी प्लेयर को नहीं बोलूंगा कि बहुत बढ़िया, क्योंकि जो बाई के पिक्स दिए हुए हैं उनमें से कई प्लेयर नहीं खेलने वाले, तो इसलिए मैं यहाँ पे बोलूंगा कि थोड़ा लेस ही बाय रखना, मैंने लेस लिखा हुआ है। देखो नीशम अड़तीस में अवेलेबल है, बट नीशम को मैं शायद उतना रेट नहीं कर पाऊंगा क्योंकि यार नीशम ना फॉर्म में नजर नहीं आ रहा उतनी पहले मैच के बाद बैटिंग से, और मान के चलो अगर नीशम अगर एक विकेट भी ले जाए और पच्चीस तीस रन मारे तब जाके प्रॉफिट दे सकता है। तो थोड़ा कम करना है बाय तो नीशम के साथ जाना। सेम हार्मर के साथ है, चार ओवर पूरे करेगा, कैप्टन है, बैटिंग से पंद्रह बीस रन कर सकता है अगर बैटिंग आएगी और एक दो विकेट लेके दे सकता है। तो हार्मर दूसरा ऑप्शन रहेगा। तीसरा रहेगा मेरा पॉल वॉल्ट, इसको मैंने इसलिए रखा है क्योंकि बीस में अवेलेबल है, तो बीस में ना थोड़ा कम बन जाता है, कहीं ना कहीं वॉल्टर एक, एक दो ओवर डालेगा और प्लस बैटिंग करेगा, मान के चलो पंद्रह रन भी कर जाता है और एक आधा विकेट ले आता है तो हमें काफ़ी अच्छा प्रॉफिट दे सकता है। तो पॉल वॉल्टर को रख सकते हो। बैटी को बाईस में अवेलेबल है, बाईस में अवेलेबल में कैसे एक विकेट निकाल ले मान ले और बैटिंग से पाँच दस रन मार जाए, एक आधा कैच भी कर जाए तो बैटी। तो ये चार मेरे लेस में ऑप्शन रखे मैंने, नीशम, हार्मर, पॉल वॉल्टर और यहाँ पे रखा मैंने गैरेथ बैटी को। बाकी आते हैं यहाँ पे कराची वर्सेस पेशावर ज़ालमी के बीच में। मीडियम में मैंने रखा है यहाँ पे वहाब रियाज को और वाइस कैप्टन लेस में मैंने रखा है यहाँ पे उमेद आसिफ और इमाद वसीम को। ये आई थिंक थर्टी फोर में अवेलेबल है, ये उनतीस में अवेलेबल है और ये पैंतीस में अवेलेबल है इमाद वसीम। और बाबर आजम को चाहो तो बाय कर सकते हो। बाकी बाबर आजम से बैटिंग करेगा, अगर जल्दी आउट हो गया तो फिर उसका रिकवर करने का कोई चांस बनता नहीं, क्योंकि सिर्फ बैटिंग बैटिंग करता नहीं, बॉलिंग नहीं करता। तो ये मैं मीडियम में रखूँगा वहाब रियाज को बाय, लेस में यहाँ पे उमेद आसिफ और इमाद वसीम। और यहाँ पे अगर आप चाहो तो एक दो प्लेयर को ऐड करना है सरे वाले मैच में, तो आप यहाँ पे डैलियन लॉरेंस थर्टी फाइव में ऐड कर सकते हो, बॉलिंग कर जाएगा तो मेरे ख्याल से वो इजीली क्रॉस कर जाएगा। और दूसरा है Will Jacks जो open plus part time bowling करेगा। तो बाकी फिलहाल मैंने ये रखी है बाई की पिक्स, इनको थोड़ा लेस रखना, इनको मीडियम और इसको थोड़ा लेस। बाकी वीडियो अच्छी लगी तो जितना लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब करना, सब्सक्राइब कर रेड बटन नीचे दिखाई दे रहा होगा वीडियो के, उसको दबा देना और घंटी दबाना ताकि वीडियो की नोटिफिकेशन और मैसेज आपको सबसे पहले आए जब भी वीडियो अपलोड करूँ। दोस्तों और फ्रेंड के साथ जरूर शेयर कर सकते हो। कमेंट में कोई भी क्वेश्चन पूछो मैं रिप्लाई करूंगा जब भी रीड करूंगा। और टेलीग्राम चैनल कैसे ज्वाइन करना है, वीडियो के नीचे जहां कमेंट करते हो वहां टेलीग्राम चैनल का लिंक मिल जाएगा। सबसे ऊपर ब्लू कलर का लिंक होगा, जैसे इस पर क्लिक करोगे टेलीग्राम चैनल ओपन हो जाएगा, देन उसको ज्वाइन कर लेना। ग्रैंड लीग में रैंक वन की फोटो लगी होगी, तो ध्यान रखना है टेलीग्राम चैनल से जुड़ने के लिए वीडियो के नीचे कमेंट में जो लिंक दिया टेलीग्राम का उसी का यूज़ करना, तभी टेलीग्राम के सही और ओरिजिनल चैनल के साथ जुड़ पाओगे। तो मिलते हैं फिर एक नई वीडियो के साथ। जय हिंद दोस्तों, बाय बाय।